Good morning all of you. चलिए आज हम लास्ट पार्ट पढ़ेंगे लेसन का, मेरे संग की औरतें, इसका लास्ट पार्ट हम पढ़ेंगे आज। एक बात हमें एक सी एक सी रही, घर बार को परंपरागत तरीके से हमने भले न चलाया हो, उसे तोड़ा भी नहीं। शादी एक बार की और उसे कायम रखा, चाहे तलाक के कगार पर खड़ी खड़ी चली हो, पर कगार तोड़ डूबी नहीं। शायद इसीलिए कि जैसा मैंने अपने पहले उपन्यास में लिख लिख डाला था, हम सभी विश्वास करती रही होगी कि मर्द बदलने से कोई प्रयोजन सिद्ध नहीं होता। घर के भीतर रहते हुए भी अपनी मर्जी से जी लो तो काफ़ी है। चलिए लेखिका क्या कहती है देखते हैं। लेखिका कहती है, हम सभी हम सभी में एक बात रही है कि हमने परंपरागत तरीके से भले ही अपना घर नहीं चलाया, किंतु उसे तोड़ा भी नहीं। शादी एक बार की और उसे निभाया भी निभाया भी था। इसीलिए इसीलिए कि शायद मैंने अपने पहले उपन्यास में यह लिखा था कि आदमी बदलने से आपके सभी कार्य, सभी काम पूरे होंगे, यह ज़रूरी तो नहीं। घर के अंदर रहकर भी आप अपनी मर्जी से जी लो तो भी काफ़ी है। चलिए रीड करते हैं आगे। शादी के बाद मैं बिहार के ऐसे छोटे कस्बे डालमिया नगर में रही, जहां मर्द औरत चाहे पति पत्नी क्यों न हो, पिक्चर देखने भी जाते तो अलग-अलग दड़बों में बैठते। मैं दिल्ली से कॉलेज की नौकरी छोड़कर वहां पहुंची थी और नाटकों में अभिनय करने की नाटकों में अभिनय करने की शौकीन रही थी। मैंने उनके चलन से हार नहीं मानी। साल भर के भीतर उन्हीं शादीशुदा औरतों को पराये मर्दों के साथ नाटक करने के लिए मना लिया। अगले चार साल तक हमने कई नाटक किए। अकाल राहत कोष के लिए उन्हीं के माध्यम से पैसा भी जुटाया, उन्हीं के माध्यम से पैसा भी इकट्ठा किया। चलिए लेखिका क्या कहती है देखते हैं। यहाँ लेखिका अपनी शादी के बाद की लाइफ के बारे में बता रही है। लेखिका कहती है, शादी के बाद वह बिहार के एक छोटे कस्बे जिसका नाम डालमिया नगर था, डालमिया नगर था में रही। वहाँ वहाँ एक चलन था कि वहाँ एक चलन था चलन था कि आदमी और औरत भले ही वह पति पत्नी क्यों न हो, पिक्चर देखने जाएंगे तो अलग-अलग बैठेंगे। मैं मैं मिस लेखिका दिल्ली के कॉलेज से नौकरी छोड़कर उस कस्बे में रहने गई थी और मुझे नाटक में अभिनय करने का बहुत शौक था। मैंने भी मैंने भी उस चलन से हार नहीं मानी और साल भर के अंदर मैंने उन शादीशुदा औरतों को दूसरे आदमियों के साथ नाटक करने के लिए मना लिया। अगले चार साल तक हम सभी ने नाटक किए और उसी नाटक के माध्यम से हमने अकाल राहत कोष के लिए पैसा इकट्ठा किया। चलिए रीड करते हैं आगे। वहाँ से निकली तो कर्नाटक के और भी छोटे कस्बे बागलकोट में पहुँच गई। तब तक मेरे दो बच्चे हो चुके थे, जो स्कूल जाने लायक उम्र, जो स्कूल जाने लायक उम्र पर पहुँच पहुँच रहे थे, पर वहाँ कोई ढंग का स्कूल नहीं था। लोगों की राय पर मैंने पास के कैथोलिक बिशप से दरखास्त की कि उसका मिशन, दरखास्त की कि उनका मिशन वहाँ के सीमेंट कारखानों, कारखाने की आर्थिक मदद से हमारे कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे। पहले उन्होंने कहा, चूँकि उस प्रदेश में क्रिश्चियन जनसंख्या कम थी, इसलिए वे वहाँ स्कूल खोलने में असमर्थ थे। मैंने गैर क्रिश्चियन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लायक सिद्ध करते हुए अपना इसरार, मैंने गैर क्रिश्चियन बच्चों को भी शिक्षा पाने के लायक सिद्ध करते हुए अपना इसरार जारी रखा। तब उन्होंने कहा, हम कोशिश कर सकते हैं, बशर्ते आप हमें यकीन दिलाए कि वह स्कूल अगले सौ वर्षों, अगले सौ वर्षों तक चलता रहेगा। मुझे गुस्सा आ गया। मैंने कहा, स्कूल को छोड़िए, स्कूल को छोड़िए, किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिलाया जा सकता कि वहाँ अगले सौ बरस तक नहीं दिलाया जा सकता कि वह अगले सौ बरस तक चलेगा। वे भी गुस्सा खा गए और बोले, खुदा का लाख शुक्र है, बच्चों के न पढ़ पाने की समस्या आपकी है, मेरी नहीं। लेखिका, चलिए लेखिका क्या कहती है देखते हैं। लेखिका कहती है, वहाँ से निकली तो कर्नाटक के और भी छोटे कस्बे बागलकोट में पहुँची, पहुँच गई। तब मेरे दो बच्चे थे जो स्कूल जाने लायक हो गए थे, पर उस कस्बे में कोई ढंग का स्कूल नहीं था। लोगों की राय, लोगों की राय पर मैंने वहाँ के कैथोलिक चर्च के बिशप से रिक्वेस्ट की कि उनका मिशन वहाँ के सीमेंट कारखाने की आर्थिक मदद से हमारे कस्बे में एक प्राइमरी स्कूल खोल दे। पहले तो उन्होंने मुझसे कहा, उस प्रदेश में क्रिश्चियन जनसंख्या कम है, इसलिए इसलिए वहाँ स्कूल नहीं खोल सकते। मैंने कहा, गैर क्रिश्चियन बच्चे क्या शिक्षा नहीं पा सकते? तब उन्होंने कहा, हम कोशिश करते हैं, बशर्ते आप हमें यह विश्वास दिलाएँ कि वह स्कूल वह स्कूल वहाँ अगले सौ सालों तक चलता रहेगा। यह बात सुनकर मुझे गुस्सा आ गया। मैंने उनसे कहा, स्कूल की छोड़िए, किसी के भी बारे में यकीन नहीं दिला जा, दिलाया जा सकता कि वह अगले सौ वर्षों सौ वर्षों तक चलेगा।